भारती जंदा पार्टी की प्रदेशा अध्यक्ष एवं विधान परिशत सदस्य उत्तर प्रदेश स्वतंद्र देव सिंग के धामपूर आगमन को लेकर इस्थानी भाजुपा नेता एवं कारी करता तायारियों में जुटे धामपूर चेर्मेन राजु गुपता ने बताया जनपत बिजनोर के धामपूर नगर में नगीनाच चोक पर लगाया जाएगा 101 फिट उचा तिरंगा वही नगरपाली का परिशद धामपूर द्वारा करवाये गए विकास कारिया का लोकारपण भी कल 22 मार्च को दोपेर दो बजे नगरपाली का परिशद कारेले में आयोजित किया जाएगा जिसमें 101 फिट उचे तिरंगा जंडा का ध्वजा रोहन तिरंगा महात्मा जोतिवा फूले चोक का सुरंदरे करण स्वतंतता संग्राम सेनानियों एवं लोकतांतरिक सेनानियों के नाम पर शीलापट एवं नगरपाली का परिशद कारेलाए धामपूर स्थित चेर्मेन क लोकारपण आदी शामिल है नौ भारत समाचार धामपूर जनपत 29 से दिनेश कुमार प्रजापती की रिपोर्ट धामपूर में पर्देश सद्यक शुतन देव जी का आगमान है कल क्या तैयारे चले किस तरह की तैयारे चले कि अगरपाली का दियाग दामपूर नगरपाली का द्वारा जो सौन्दे करने का गाम और 101 फूट तरंगा जंडा जो जिला में जिला के आसपा जिलों में करने मानने प्रदेश सद्यक जी लगबत दो बजे महापन अगरपाली नगीना चुराएं पर पहुंचेंगे उसके साथ ही जोतिवा फूले की जो मूर्ती है उसका जो पारक है उसका भी संदर करन कराया गया है सबतंतर सहनाम सनानियों का शिलार पन्या पट और लोकतन सना करने का यह चार करें मेरे काराले का उद्गार्ण करना है कल प्रदेश सद्यक जी वहाँ पर पहुंच रहे हैं और अब सभी धाम पुरवासियों से मेरा निवेदन है कि जादे ही संक्या पर महां पहुंचें और वहां जो तैयारी पूरी तरीके से चल लही है जिससे कोई क कर दो कर अई बंम पुरॉ सुओ दिए को ऑगर चार्ड़रा बंम पाठाय को ज्साज से बि execतने को अभ़ासि अना है है ट निहां बें मत्मram कि जदो सवुंचें से दो तर, फॉर चल眉ंचें 10 का स्वां मत्माल सवार्ड़र यहां भंग से लां जदें भी है झाल झाल झाल